पुष्ट पादी रूल का सामने आया है सेकेंड पोस्टर और उसी के साथ अनौन्स कर दी गई है मूवी की रिलीजिंग डेट भी पोस्टर में आउट ओफ फोकस है अलू अरजुन लेकिन फोकस पर है उनका हैंड उन्होंने पहनी है फिंगर्स में कई रिंग्स और साथ ही दिखाई दे रहे हैं वो करते स्मोक पोस्टर पर लिखी है रिलीजिंग डेट विच इस 15 ओफ ऑगस 2024 अब जहां फैंस हैं एक तरफ एक्साइड़ कि उन्हें नेक्स येर देखने को मिलेगी पुश पार टू तो वहीं कुछ ओडियंस ऐसी भी है जो अलू नहीं बलकि करती है फुली सपोर्ट अजे देवकन क और फैन है रोहिट शेटी की कॉप यूनिवर्स की और अगर अजे की मुवी के साथ होगा किसी दूसरी मुवी का क्लैश तो लगेगा तो इस बात का बुरा ओडियंस के साथ ही मेकर्स को भी अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर हम कह रहे हैं ऐसा क्यूं तो बात ऐसी है कि सिंगम अगेन भी रिलीस होने वाली है इंडिपेंडेंस डे के अराउंड ही वैल येस रोहिट फिलहाल है बिजी इन शूटिंग फो हिस अपकमिंग वेब सीरीज टाइटल्ट एस इंडियन पुलीस फोर्स और इसके बाद वो मूव करने वाले हैं सिंगम 3 के शूट पर इ 10 टाइमस बिगर लेकिन अब अगर होगा सिंगम अगेन का पुषपा 2 के साथ क्लाश ऑन दी बिग स्क्रीन तो होगा क्या आखिर एक तरफ पुषपा 2 दी रूल से आ रहे हैं अलू के साथ ही रश्मिका मंदाना जगपती बाबु प्रकाश राज जैसे कई आक्टर्स तो और उस पर दोनों ही मुवीज अगर लेकर आएंगी आक्शन तो ओडियन्स के लिए भी हो जाएगा कन्फ्यूजिंग कि आखिर देखने जाएं कौन सी वाली मुवी को वैसे एक क्लोस सोस ने रिवील किया है कि रोहित अन अजे हैं इस बात से अपसेट कि आखिर क्यूं कि या गया डिसीजन अलू की मुवी को करने का रिलीज उसी डे पर जब सिंगम अगेन भी होने वाली थी रिलीज बट वही रोहित अपनी डेट्स को लेकर नहीं है इगोिस्टिक और करना नहीं चाते पुश्पाटू के साथ क्लैश तो इसलिए अब शायद रोहित कर दे सिं may change. Till then, for more such Bollywood news and updates, stay tuned to Boogal Bollywood.